कि एगाइज वेलकम बैक टो माई चैनल इंडेनल बादल उपरती मैंने पुरानी एक वीडियो डाली थी ग्रोथ हार्मोन्स के उपर और एक साइकल के उपर डाली थी जो बिगनर के लिए होती है या फिर अगर कोई एठ्रीट है तो उसको ले सकता है ऐसा मैंने एक सेजेशन दिया था उसमें काफी कमेंट्स आ रहे हैं उसमें काफी स्लाइक्स आ रही हैं और काफी उसका मैंने देखा उसके रिलेटेट काफी मेरे को क्वैस्टन फुट अप होने स्टार्ट हो गए हैं तो मुझे लगा कि आपके लिए थोड़ा सा नौलेज आपको और दिया जाता है जैसे इंडिस्टी में देखा आपने बहुत ज्यादा बंदों को कह जल्दी से बौड़ी बनानी है जल्दी से आके रिजट चीए कि किसी के पास इतना टाइम नहीं आजकर ताइम कोई बेस करना नहीं चाहता है हर कोई जल्दी से बौड़ी बना रहा हूं मैं फिर से आपको बोला हूं कि अगर आप लेते हो अपने रिस्क में मैं किसी को सेश्चन दे सकता हूं कि आप क्या लेना चाहते हो क्या ले सकते हो बट मैं किसी को रिकमंड नहीं करूँगा बिकास ये सारी चीज़ा उनके लिए है जो एक प्रॉप्सिल बॉडी बिल्डर है ये एक आम आदमी के लिए नहीं है तो गाइस मैं आपको बताने वाले कौन सी चीज़ ऐसी है जो आपकी बॉडी को बहुत जल्दी इंकम से बहुत जल्दी ग्रोथ करेगी बहुत जल्दी आपका मस्ट डबलब होगा और बहुत जल्दी उसका रिजल्ट आएगा लेकिन गाइस अगर आपने मेरा चैनल अभीदल सब्सक्राइब नहींगै bipartisan अब प्लीज इसको सब्सक्राइब कर दिजे इसमें एक बैल आएकान होगा उसको सेट कर दीजे एक लाइक होगा उसको प्रेस कर दीजे अगर मेरी आपको वीडियो पसंद आती है तो और इसको जादा से जादा से शेयर करना अगर आपने इसको समझ मायाँगा या आपके भाईबन कोई भी उनको प्लीज इसको सेयर करिए उनको बताईए कि क्या है यह कैसे आप अपनी बॉड़ी बनाओगे मैं आपको एक चीज बता दिता हूँ गाई सबसे पहले तो, आपको महनत करना है, महनत के वगर कुछ भी नहीं है अगर आपके पास पैसा है तो आप झारी कोई करिश सकते हो, लेकिन बॉड़ी नहीं खरी सकते है बॉॡी खरीतने के लिए आपको मेहनद च्ञेए आपको बॉडी बनानी तो चाहिए कितना भी पैसा आपको बें बाड़ेगी आपको जिम आके मेहनद करने पड़ेगी आपको अपना पर्रॉपर ब्ली या कॉंसेंटेंसी में आप लोगे आप इसको डिसिप्लेन में चलोगे तो आपकी बॉड़ी बन जाएगी कुछ भी और कोई ब्रमास्त नहीं है लेकिन मैं बात कर रहा हूं गाइस जियार्पी 6 की आज जियार्पी 6 है क्या यह बेसिकली एक पैप्टाइट है एक ग्रोथ च्यार्पी 6 क्या करता है इसके अंदर इंक्लूड होता है डी अमिनो एसिट का काम क्या होता है यह लीड करता है बेसिकली आपके हार्मोंस को प्रिद्यूस करने का काम होता है इसका यह इसमें होता है तो यह हार्मोंस जब प्रिद्यूस होगा बॉड़ी के अंदर तो एक शazarण जायगा जिखेंग करें सबसे ज्यादा बाढ़िक मेरें मिधिक्र घुंटे जब से जड़ा इंदर आप मैंसि कीभात करें तो मेंसि ज़्यादाब वाद्य पलें होता हुटा है यह सबसे पहले लोर फैट को क्या नगें खतम कर देगा आपके stamina जो body के अंदर आप देखू कभी भी आप सुना होगा कि आपके अप में heavy weight मारोगे तो muscle जल्दी growth होगा तो heavy weight कप मारोगे आप जब body में आपके stamina होगी body में आपके stamina होगा जब body में stamina ने तो आप heavy weight कैसे मार पाओगे तो सबसे पहले यह आपके stamina को बढ़ा देगा आपके lower fat को खतम कर देगा muscles को automatically muscles increase होना start कर देगा आपके hormones के food, hormones produce कर रहा है आपका जो carbs body में जा रहा है उसको consume कर रहा है, fat को consume कर रहा है तो automatically देखो इसका क्या नाम है consume कर रहा है, इधर growth है, इधर hormones को convert कर दे रहा है hormones को convert हो रहा है, automatically body बन भी है तो guys, यह इतना जल्दी effect body के अंदर डालता है बहुत जल्दी effect डालता है लेकिन यह तो बात रहे हैं, आपके किससे क्या फायदा है अब मैं आता हूँ आपके main topic पे कि इससे नुकसान क्या है आपको लेने से पहले इसके नुकसान भी देखने है कि आपको नुकसान क्या हो सकता इससे guys, इसका सबसे बड़ा जो नुकसान है जो जालत तर बंदों के अंदर देखा गया है वो है आपका lactating naples जो mansk ropes होते है basically यह जो आपके naples है इनको क्या करेगा यह basically इनको बड़ा कर देगा आपको इससे हाथ लाओगे तो इसमें दर्द होगा इसका सबसे बड़ा side effect है मैं आपके बतार हूँ इसके अलावा आपको headache सर में दर्द होगा आप not only जियर्प 6 की बात ही इसके ब्लोटिंग क्यों होती है क्योंकि यह water retention करता है water retention जब body से होगा तो automatically आपको क्या bloating से feel होगी fever आता है इसके अलावा आपने महसूस करोगे आप यह चलाने के बाद जब आप इसकी cycle खतम हो जाएगी यह चल रही होगी तो आपको feel होगा joints में pain होना joints में pain होगा जब आप चला रहे हो cycle तो उसमें तो feel नहीं होगा लेकिन after finishing your cycle आपको क्या joints में pain होना उसके लिए आपको क्या क्या करना है उसके लिए आपको अलग सा treatment इसका लेना पड़ेगा calcium D3, vitamin यह सारी चीज़े है आपको ebion या आपको क्या बोलते है बहुत सारी चीज़े हैं जो आपको लेनी पड़ेगी आपको omega 3 लेना पड़ेगा fish oil लेना पड़ेगा आपको natural fish कानी पड़ेगी तो यह चीज क्या इसके recovery करेगी तो आपको यह चीज लेनी है अगर आपको joints में कभी pain होता है तो इस चीज का आपको इसका पहले से आपने इसका treatment लेके रखना है पहले से सब कुछ करना है इसके साथ चलाना है वो अगर आप नहीं लोगे D3, vitamin, calcium यह सारी चीज़े नहीं लोगे तो automatically आपको joints में पेन होगा पूछोगे किसी की supplement वाले से पूछोगे इसको लेना कैसा है तो उनको उतना knowledge है या नहीं है मैं confirm नहीं कर सकता हूँ लेकिन कई बंदों को नहीं होता है तो आपने purchase तो कर लिया लेकिन लेना कैसे इसको लेने का तरीका मैं बतारूँ गाई इसके अंदर 5 mg एक आपको 40 cc मिलेगी टोटल आपको 10 cc मिल जाएंगे इसके अंदर 10 cc के साथ आपको 10 इसके अंदर water मिलेगा इसमें pour करने के लिए तो आपने क्या करना है उस water को तोड़ने के बाद उसमें 1 ml आपको टोटल इसको 9 mcg में convert करना है तो आप क्या करोगे 300 mcg एक बार में लोगे अब आप mcg, mg इस सबसी जों में confused रहोगे बस इक बिल आपको फंडा बता रहो आपने क्या करना है एक ml पानी, एक ml कमसे को इसको स्रीज में ले लेना है उसको जो है इसमें pour करना है और इसको हिलाना नहीं है इसको हलका सा, ऐसे से घुमाना है, हलका सा घुमाने का बार जब mix हो जाए, तो उसमें से उसको तीन भागों में divide करना है तीन भागों में divide करना है और खाली पेट इसको लेना होता है खाना खाने से आता गंटा पहले, खाली पेट इसको लिया जाता है और आप जब अगर beginner हो, beginning में आप ले रहे उसको तो दो बार आप लेजिए इसको यानि कि अगर इसके तीन डोस बनती है एक CC में तो आपने दो टाइम लेना है सिरफ तीन टाइम भी आप ले सकते हो बट नोट फर्स वीक, आपने पहले वीक दो बार लेना है फिर दूसरे वीक से आप इसको तीन कर सकते हो तो एक CC आपकी एक दिन में खतम हो जाएगी दस दिन भी एक पैप्टाइट आपकी चलेगी उसके अलावा ये आपको एक ही पैप्टाइट नहीं चलानी है तो इसका बहुत अच्छा रिजट आता है इसके साथ अप अनावर चलाओ कुछ भी चलाओ तो गाईज अनावर चला सकते हैं इसका बहुत अच्छा रिजट आएगा बहुत अच्छा रिजट लेकिन रिजट से पहले इसके क्या साइट इफेक्ट है उसके भी आपने ध्य जाते हो मैं यह व्यूज देखता हूं इसमें 1K, 1, 2K ऐसे व्यूज रहते हैं लेकिन लाइक नहीं होते हैं अगर आपको मेरी वीडियो पसंद नहीं आई प्लीज इसको डिसलाइक कर दीजे आप कमेंट में लिख दीजे कि हमें पसंद नहीं आई बट प्लीज जाने से पहल कर दो